नमस्कार, जय भीम दोस्तों, कैसे हो? I hope आप लोग भी बहुत अच्छे होंगे। आज हम लोग सुबह का नाश्ता रेडी तैयार करने वाले हैं और उसमें हम बनाने वाले आलू मटर की सब्जी और पूड़ी। चलिए देखते हैं हम लोग आज कैसे बनाते हैं। तो सबसे पहले हमने तो ताज़े मटर ले लिए हैं जो अभी हमें ठंडी के मौसम में मिल रहे हैं, और साथ में मेरी दो तीन आलू है, अपना हरा धनिया है, एक प्याज है और अपना एक टमाटर, साथ में मेरा है अदरक लहसुन का पेस्ट और चार पांच हरी मिर्ची है कटी हुई। अब हम लोग देखते हैं आगे कि जो हमारा अदरक लहसुन का पेस्ट है उसमें हमें सूखे मसाले मिलाना है। तो सूखे मसाले में मैंने आधा चम्मच हल्दी ले लिया है स्वाद के लिए भी और कलर के लिए भी, और नमक हम लोग लेंगे आधा ही चम्मच, क्योंकि नमक हमें स्वाद अनुसार के लेना है। और एक चम्मच हम लोग लेंगे धनिया पाउडर, और साथ में हम लोग लेने वाले हैं लाल मिर्ची पाउडर। अब ये लाल मिर्ची पाउडर वैसे अगर एक चम्मच डालेंगे तो काफ़ी हो जाता है, लेकिन कई लोग जैसे अगर तेज़ खाते हैं तो थोड़ा और भी ज़्यादा डाल सकते हैं। तो हमारे ये हम खड़े मसाले हमने डाल दिए हैं। अब हम लोग ये जो जीरा और प्याज और साथ में हमारी हरी हुई जो कटी मिर्ची है उसे हमें तीनों डालना है एक साथ में। अब सबसे पहले तो हम लोग कढ़ाई में तेल डाल देंगे और जो हमारी आलू है कटी हुई है, बहुत क्रिस्पी और क्रंची एक अलग तरह की सब्जी बनाना है तो इसके लिए हमें अच्छे से इसको तलकर हम लोग निकाल लेंगे ताकि हमारी सब्जी का टेस्ट एक अलग ही तैयार हो। और ये हमें आलू इसलिए भी तलना है कि अभी जो ठंडी के मौसम में जो मटर आते हैं तो बहुत सॉफ्ट रहते हैं और हमारी आलू थोड़ा हार्ड रहती है, तो आलू मटर की सब्जी बनाना है तो दोनों एक साथ में जुड़ जाना चाहिए, इसलिए हमें उसे अलग उबाल कर मतलब तल कर रखना है। अब ये हमने हरी मिर्ची, प्याज और जीरा वगैरह कढ़ाई में डाल दिया है। अच्छे से लाल होते तक भुनेंगे और उसके बाद में हमने जो मसाले मिलाए हैं अपने अदरक लहसुन के पेस्ट में, तो उसमें जो हमने एक टमाटर कटा हुआ था तो टमाटर भी मिला देंगे, थोड़ा हल्का सा इसमें पानी डाल देंगे। और हाँ दोस्तों, आपने इसमें देखा होगा कि मैंने कहीं पर भी खड़े मसाले यूज नहीं किए हैं। इसके पहले भी मैंने कुछ रेसिपी शेयर की है आप लोगों से, लेकिन उसमें भी मैंने खड़े मसाले यूज नहीं किए हैं। बहुत ही सिंपल अपने घर के मसालों से मैं सब्जी बनाती हूँ और वही सब्जी मैं आप लोगों से शेयर करती हूँ दोस्तों। I hope अगर आप लोग भी ने भी अगर कभी बनाकर ट्राई किया होगा तो बहुत टेस्टी लग रही होंगी। बस इसमें हमें खड़े मसाले नहीं डाले हैं, इसलिए ये जो मसाला है हमें इसको थोड़ा ज़्यादा भूनना होता है और खड़े मसाले यूज करते हैं तो थोड़ा कम भी भूंजे तो चल जाता है। तो बस हमने एक जितनी ग्रेवी चाहिए उसके हिसाब से मैंने पानी डाल दिया है। और फिर हमारे मटर तो बहुत सॉफ्ट है और आलू को भी हमने तल कर सॉफ्ट कर लिया है। बहुत जल्दी तैयार हो जाएगी ये सब्ज़ी, क्योंकि सुबह के समय में हमें नाश्ते में बनाना होता है तो बहुत जल्दी करना होता है। तो इसलिए अगर आलू को अगर हम लोग अगर तल कर अगर बनाते हैं तो, और मटर तो सॉफ्ट रहती है, तो बहुत जल्दी हमारी आलू मटर की सब्ज़ी रेडी हो जाती है। और ये देख सकते हैं आप कि कितनी टेस्टी और कितनी अच्छी दिख रही है दोस्तों आलू मटर की हमारी सब्ज़ी। ऐसा लग रहा है कि मुंह में पानी आ गया है। बहुत बहुत टेस्टी बनती है बिना मसाले वाली भी सब्ज़ी। एक बार ज़रूर ट्राई करना दोस्तों। ये मेरा धनिया पाउडर वगैरह डल के मेरी पूरी सब्ज़ी रेडी हो चुकी है दोस्तों। एक बार ज़रूर ट्राई करना आप लोग भी। और आज की मेरी अगर ये रेसिपी आप लोगों को अगर अच्छी लगे और एक बार बनाकर ट्राई करके खाकर देखना दोस्तों, क्योंकि सुबह के नाश्ते के लिए बहुत अच्छी जल्दी बनने वाली रेसिपी है। तो अच्छी लगे तो ज़रूर ज़रूर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना दोस्तों। Thank you, नमस्कार, जय भीम। आज की रेसिपी के लिए धन्यवाद।